Hello, दोस्तो, आपका स्वागत है हमाई चनल में दोस्तो, आज हम जानेंगे कि सीता माता को वनवास क्यों मिला था दोस्तो, माता सीता और प्रभुष रिज्राम के वनवास जाने के पीछे कैका ये के हट और स्वार्थ को जिम्मेदार माना जाता है क्या आप जानते हैं कि कैका ये नहीं बलकि कौशल ले की वज़ा से माता सीता ने वन गमन का फैसला लिया था कैका ये ने सिर्फ राम के लिए वनवास मांगा था लेकिन पत्नी होने के नाते माता सीता उनके साथ जाने की जित पर अड़ गई सीता ने कौशरले को उनके वचन की वयाद दिलाते हुए वनवास में राम के साथ जाने की आग्या मांगी थी और मजबूरन होके उन्हें अनुमती देनी पड़ी विवाह के बाद मुह दिखाई में माता कौशले ने प्रभुशरी राम का हाथ सीता जी के हाथ में सौपा था और वचन लिया था कि वो हमेशा उनका साथ देंगी इसी वचन की याद दिलाका सीता ने कौशले और दशरत से अनुमती ली और राम के साथ वनवास के लिए चली गई माता सीता और प्रभुशरी राम वनवास से लेकर जीवन के हर अच्छे बुरे पल में एक दूसरे की ताकत बने रहे वनवास में हो या महल में सीता माता ने अपने बहु और बेटी होने की हर भुमिका का आदश रुप में निर्वाह किया यही वज़ा है कि आज भी भगवान राम और सीता को ही दमत्य जीवन का आदश जोड़ा माना याता है तो दोस्तो आज के लिए इतना ही वीडियो आपको अच्छा लगाओ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए दोस्तों में शेर कीजिए मिलते है नेक्स वीडियो में धन्यवाद